नमस्कार साथियों, आज हम लोग इस पहलवान के बारे में बात करेंगे जो आजकल आप देख रहे हैं कि दुनिया भर में चर्चा का कारण बना हुआ है। और आप देखिए कि सोशल मीडिया पर आपको काफ़ी आप लोगों को वीडियो और फोटो भी वायरल दिखाई दे रहे होंगे और आपके चारों तरफ रिंकू सिंह राजपूत वीर महान की चर्चा हो रही है। और किस तरह से आप देखेंगे कि इसने WWE में धमाल मचा के रखा हुआ है और भारत का नाम भी रोशन किया जा रहा है। तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे और आपको मालूम होना चाहिए कि इनके पिता एक ट्रक ड्राइवर थे और आप समझ सकते हैं कि इनका पालन पोषण किस तरह से रहा होगा, किस तरह से इन्होंने संघर्ष करा होगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ट्रक ड्राइवर ड्राइवर कोई अमीर व्यक्ति तो होता नहीं है, गरीबी घर में इन्होंने जन्म लिया और गरीबी से किस तरह से इन्होंने संघर्ष किया होगा, बड़ी मुसीबत रही होगी। लेकिन आप सभी जानते हैं कि जब आप हार नहीं मानते हैं, लगे रहते हैं, तो सफलता आखिर आपको मिल ही जाती है। कुछ पिक्चर्स और आपको दिखाई दे रहे होंगे वीर महान के, और आप लोग देखिए अलग ही इनकी पहचान दिख रही होगी आपको, और आप दूर से ही एक तरह से इन्हें पहचान सकते हैं कि एक भारतीय हैं। क्या है? भारतीय हैं। तो अगर हम लोग रिंकू सिंह राजपूत के बारे में बात करें तो आप देखेंगे कि इनका जन्म कहाँ होता है। इनका जन्म उत्तर प्रदेश के लखनऊ भदोही के एक गांव में इनका जन्म होता है। कब जन्म होता है? 8 अगस्त 1988 को इनका जन्म हुआ था। एक बार आप लोग उत्तर प्रदेश को देख लीजिए, आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें उत्तर प्रदेश आपको देखने को मिलेगा। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश को राज्य बनाया गया था। यहाँ विधानसभा में आपको 403 सीटें देखने को मिलेंगी। विधान परिषद है जिसमें 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। कितनी? 80 सीटें हैं। और आप देखेंगे कि इनका परिवार आर्थिक रूप से कमजोर था, यानी कि गरीब एक तरह से था। और रिंकू सिंह गरीबी में पले बड़े और इनके पिता एक ट्रक ड्राइवर हैं और rinku singh baseball प्लेयर भी रह चुके हैं और ये वह बेसबॉल के पहले भारतीय पेशेवर खिलाड़ी हैं। उन्होंने अमेरिका में भारत की ओर से 10 साल तक बेसबॉल खेला। कितने? 10 साल तक। और रिंकू सिंह राजपूत की सर्वश्रेष्ठ बेसबॉल खिलाड़ियों में से एक हैं जिन्होंने million dollar arm की प्रतियोगिता भी जीती थी, जिसके बाद मिलियन डॉलर्स आर्म फिल्म के हिस्से के रूप में रिंकू सिंह राजपूत ने दुनिया भर में ध्यान आकर्षित किया था। और उन्होंने एनएक्सटी में अपनी कुश्ती करियर की शुरुआत की। उन्होंने full sail university TV tab में सिन सिन मलूटा के साथ कुश्ती की और रिंकू सिंह राजपूत का निकनेम रिंकू है और यह प्रोफेशनल डब्ल्यू डब्ल्यू ई पहलवान और पूर्व बेसबॉल प्लेयर हैं। क्या है? पहलवान है। और आप सभी जानते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई कहने का मतलब है कि जो वर्ल्ड रेसलिंग इंटरटेनमेंट होती है ना, उसका खिताब भी हाल ही में ही इन्होंने जीता हुआ है। वैसे बचपन से ही सभी प्रकार के खेल खेला करते थे रिंकू सिंह राजपूत और अपने स्कूल में विभिन्न प्रकार के खेलों में मेडल भी जीता करते थे। अपने स्कूल के दिनों में मुख्य रूप से भाला फेंकने का भी खेल खेल चुके हैं। उन्होंने बहुत अधिक पसंद था और जिसमें जूनियर नेशनल का गोल्ड मेडल भी उन्होंने जीता था और इस नेशनल मेडल की वजह से उन्हें लखनऊ के गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट कॉलेज में एडमिशन मिला था। और आप सभी जानते हैं कि आपकी भी दिलचस्पी रहती है और मुझे लगता है कि बचपन से ही जिस बच्चे को जो करना हो कर सकता है और करने देना चाहिए माँ बाप को। उस पर ज़बरदस्ती कोई काम थोपना नहीं चाहिए, उसकी जिसमें जिसमें भी दिलचस्पी है वो काम करे। और एक समय आप सभी जानते हैं कि कहा जाता था कि जो खेलेगा कूदेगा बनेगा खराब। आज उल्टा हो चुका है, जो खेल कूद रहा है वो आप देख रहे हैं कि भारत का नाम भी रोशन कर रहा है और घर परिवार का भी नाम रोशन किया जा रहा है उसके द्वारा। 2008 में Rinku Singh the million dollar arm नाम के भारतीय रियलिटी शो में हिस्सा भी लेते हैं। यह एक बेसबॉल रियलिटी शो था और भारत में इस खेल की प्रचलित था ना होने के कारण कारण रिंकू सिंह इस खेल के बारे में अधिक नहीं जानते थे। फिर मगर भाला फेंकने का अनुभव होने के कारण वह बेसबॉल के खेल में गेंद बहुत अच्छा फेंक पाते थे, जिस वजह से इस रियलिटी शो में उन्हें ले लिया गया था। अच्छी प्रैक्टिस और अच्छे कोच के निर्देशन पर निर्देश पर चलते हुए रिंकू सिंह ने इस रियलिटी टीवी शो में जीत हासिल की और इस खेल के दौरान सत्तासी मील प्रति सेकंड की रफ्तार से उन्होंने बेसबॉल का गेंद फेंका था, जो एक रिकॉर्ड माना जाने लगा। फिर आप देखेंगे जीत और देश भर में अपने रिकॉर्ड को देखकर वे बेसबॉल खेल की तरफ बहुत आकर्षित हुए और इस खेल में अपना करियर बनाने के लिए वह अमेरिका चले गए। कहाँ? अमेरिका भी गए। वीर महान का स्पोर्ट्स करियर अगर आप देखें तो वीर महान यानी कि रिंकू सिंह राजपूत का स्पोर्ट करियर डब्ल्यू डब्ल्यू ई सेना शुरू होकर अमेरिका के प्रचलित खेल बेसबॉल से शुरू होता है। भारत में रियलिटी शो जीतने के बाद बेसबॉल खेल की तरह इतना आकर्षित हुए कि वह इस खेल को अपना करियर बनाने के लिए अमेरिका गए, जहां विभिन्न बेसबॉल टीम में अर्जी देने और ट्रायल देने के बाद उन्हें पिट्स पिट्सबर्ग पायरेट्स नाम की एक पिछली बेसबॉल टीम में जगह मिल जाती है। और इस खेल को वह इतना अधिक पसंद करने लगे कि 2009 से 2016 तक विश्व भर में अलग अलग बेसबॉल लीग मैचेस में उन्होंने हिस्सा लिया और अपने बेसबॉल फेंकने की कला से पूरे विश्व का ध्यान अपनी ओर खींचा और चर्चा में आए। भारत में भाला फेंक और अच्छे छोटे मोटे खेल खेलने की वजह से वह बेसबॉल इतने अच्छे से फेंक पाते थे कि इन, इसकी प्रैक्टिस करके उन्हें अपनी अपने सत्तासी मील के रिकॉर्ड को 90 मील प्रति सेकंड में बदल दिया था, यानी कि अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया था। अलग-अलग जगहों पर बेसबॉल खेलने के दौरान उन्हें रेसलिंग के कुछ लोग भी मिलते हैं और जहां से वह रेसलिंग की तरफ आकर्षित हो जाते हैं। और 2016 में उन्होंने बेसबॉल को अलविदा कह दिया और रे-, रेसलिंग की तरह तरफ अपने कैरियर को मोड़ने का प्रयास करने लगते हैं, रेसलिंग। और veer_mahaan अगर डब्ल्यू डब्ल्यू कैरियर की देखें इनके, तो जब veer_mahaan बेसबॉल के खेल में पिछले तह-, तहसील कर रहे थे तो उस दौरान 2016 में रेसलिंग की तरफ उनका ध्यान मुड़ता है और 2016 में बेसबॉल को अलविदा कहकर एक अन्य भारतीय पहलवान सौरभ गुर्जर के साथ मिलकर वह अमेरिका में होने वाले अलग-अलग रेसलिंग शो में हिस्सा लेने लगते हैं। और फिर आप देखेंगे कि इसी दौरान वे अमेरिका के अलग-अलग रेसलिंग शो में भी जाते और इसी दौरान W W E N X T में अपने मित्र सौरभ गुर्जर के साथ द इंडियन शेर के नाम से एक टैग टीम में आते। इस दौरान वह भारतीय डब्ल्यू डब्ल्यू ई खिलाड़ी जिंदर महाल से मिलते और जिंदर महाल ने डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियन बंद कर डब्ल्यू डब्ल्यू ई के मेन रोस्टर में बहुत अधिक पिछलित पिछल यानी कि प्रसिद्धि हासिल की। और रेसलिंग की दुनिया की शुरुआती दौर में रिंकू अपने असली नाम रिंकू के नाम से प्रचलित थे। एन एक्स टी में उन्होंने रिंकू नाम से ही टैग टीम के रूप में शुरुआत की। कुछ प्रचलित हासिल करने के लिए यानी कि प्रसिद्धि पाने के लिए यह तीनों खिलाड़ियों ने एक साथ मिलकर W W E N X T में खेलना शुरू करते हैं। फिर आप देखेंगे उस वक्त उस, उनके नाम जिंदर, वीर और सौकी रहा। यह तीनों खिलाड़ी एक साथ मिलकर डब्ल्यू डब्ल्यू ई में लगातार 12 मैच जीत जाते हैं। और मगर अगर अचानक कुछ कारणों की वजह से इन तीनों को अलग-अलग होना पड़ता और veer_mahaan अपने रूप और कदकाठी की वजह से डब्ल्यू डब्ल्यू ई के मेन रोस्टर में हिस्सा ले पाते हैं। और डब्ल्यू डब्ल्यू ई में कोई भी पहलवान 2 मिनट तक उनके सामने नहीं टिक पाया और इसी कारण आप देखिए चर्चा में बने हुए हैं। veer_mahaan ने 3 हफ्तों में 3 रेसलरों को बुरी तरह से हराया है। उन्होंने री, उन्होंने रे मिस्टीरियो के बेटे डोमिनिक मिस्टीरियो को 119 सेकंड में और जय बुक्स, ब्रुक्स को 110 सेकंड में और आप देखेंगे कि सैम समूथर्स को सिर्फ 36 सेकंड में ही ढेर कर दिया है। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि अच्छे पहलवान हैं। अब इनके बारे में कुछ दिलचस्प कहानियां भी हैं, किस्से भी हैं। श्री राम को आराध्य मानते हैं veer_mahaan rinku singh rajput, और rinku singh rajput veer_mahaan भगवान श्री राम को अपना आदर्श मानते हैं और इसी कारण उनकी एक वहां पर आप भगवान श्री राम का टैटू भी देख सकते हैं। यही नहीं, वह सनातन धर्म से जुड़े वीडियो अपने सोशल मीडिया पर डालते रहते हैं और काफ़ी वायरल भी होते हैं। हिंदू धर्म की प्रशंसा और भगवान शिव की पूजा भी करते हैं। रिंकू सिंह राजपूत हिंदू धर्म को मानने वाले हैं और भगवान शिव की बहुत बड़े भक्त हैं। उनके शरीर पर हमेशा आपको भगवा या काले कपड़े ही नजर आएंगे। हिंदू सनातन संस्कृति को आगे बढ़ाते हुए उनके माथे पर तिलक और कई बार रुद्राक्ष की माला भी उनके गले की शोभा बढ़ाती है। और आप देखेंगे सीने पर बड़े अक्षरों में उन्होंने माँ का माँ भी लिखवाया हुआ है। क्या लिखा हुआ हुआ है? माँ लिखवाया हुआ है। और ये भी आप देखेंगे कि काफ़ी ध्यान आकर्षित करते हैं लोगों का, तो ये भी याद रखिएगा। 2012 से रिंकू शाकाहारी हैं। जब उन्होंने अपने गांव भदोही में कुछ लोगों को मुर्गे को मारने के लिए उनके उसके पीछे दौड़ता हुआ देखा तो उस दिन से उन्होंने कभी मांस ना खाने का प्रण लिया। और आप देखें 2012 से वे पूर्णतः शाकाहारी बन गए। और हिंदू धर्म के अनुसार शाकाहारी को अपना अपनाना सही है। और जो लोग कहते हैं कि शाकाहारी से शरीर नहीं बनता, रिंकू ने उनको गलत साबित कर दिया। आप लोगों की अगर बॉडी नहीं बनती होगी तो आप किसी से सलाह लेते होंगे, तो कई लोग आपसे कहते होंगे, डॉक्टर भी कहते होंगे कि आप मछली खाइए, अंडा खाइए, मुर्गा खाइए, लेकिन आप देखिए कि ऐसा नहीं है। मांस खाने से आप देखिए कि मुर-, क्या बॉडी नहीं बनती है, शरीर नहीं बनता है। शाकाहारी भोजन खाकर भी आप लोग अच्छे भले पहलवान बन सकते हैं। ये किसने सिद्ध कर दिया? रिंकू सिंह राजपूत ने। तो यही कहानी है रिंकू सिंह राजपूत की, जो अभी धमाल मचाए हुए हैं। और मुझे लगता है कि इस तरह का अगर कोई व्यक्ति चर्चा में रहता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी आपके पास होनी भी चाहिए। ठीक है, अगर और किसी के बारे में बात करनी हो तो ज़रूर आप लोग बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे।